Students, आज हम monotonic sequence and convergent sequence पर कुछ question solve करते हैं देखे, question number 1 है, show that the sequence Sn is defined by Sn equal to 1 upon n plus 1 plus 1 upon n plus 2 plus 1 plus last term 1 upon n plus 1 is convergent यहनि जो sequence Sn है, जिसकी टर्म, एनेति टर्म यह given है हमें, यह sequence हमें convergent proof करना है, तो convergent proof करने के लिए एक उसकी definition है, जिसमें यह formula है कि हम Sn पर limit apply करें और limit apply करने के बाद जो limit value आती है, वो कैसी होनी चाहिए? finite and unique, अब हम एक और दूसरा method समझते हैं, convergent proof करने के लिए जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में बताया था, कि अगर कोई sequence monotonic increasing हो and bounded हो, तब वो sequence convergent होती है, या कोई sequence monotonic decreasing हो and bounded भी हो, तो वो sequence convergent होती है, आज हम उस method पर इस question को solve करते हैं, देखिए हमें given है SN, SN यहां पर एक series form में given है, तो इसलिए यहां यह जरूरी बन जाता है, कि हम monotonic sequence से इसको प्रूफ करें, तो हम क्या करें, इसको monotonic check करें, कि increasing है इसके लिए हम जानते हैं, कि SN plus 1 minus SN की value हम find करते हैं, और वो देखते हैं कि greater than है, या less than है, तो चेक करते हैं, देखिए, SN given, portion में से हमने लिखा, SN plus 1, n के place पर हमने n plus 1 लिख दिया, इसमें, तो देखिए, यहां n plus 2 हो जाएगा, इसकी जाएगा, n plus 3, so on, last में हो जाएगा, 2n है, तो क्या हो जाएगा, यहां n plus 1, यहां n plus 1, तो 2n plus 2, इससे पहली term 2n plus 1 होगी, तो इससे एक और पहली term हम देखे, तो क्या होगी, 1 upon 2n, क्यों? क्योंकि 1 का increment हो रहा है कि n प्लस 2, n प्लस 3, n प्लस 4 अगली होगी, अगर हम last term कहें 2n प्लस 2, तो इससे पहली term 2n प्लस 1 और उससे पहली term 1 upon 2n, ठीक है, तो हम यह लिख दें, चलिए 1 upon 2n, अब हम sn प्लस 1 माइनस sn करते हैं, यह इस में से इसको माइनस करते हैं, sn प्लस 1 हमने यह पूरा term bracket में लिखा, माइनस sn की पूरा term माइनस में लिखा, और हम देखते हैं, क्या cancel हता है, धिकर n प्लस 2 से, n प्लस 2, Wikipedia, n प्लस 2, 1 upon n प्लस 2, 1 upon n प्लस 2, dov n प्लस 2 cancel, 1 upon n प्लस 3 यहां और से अगली term, वो cancel, एक स savage अम्य देखती है कि यहां जो है। से पहला वल घिलन ट्रहिए और यहां से लेकिए हैं तक好吧 कैंसल को जाएं केवलन यह थे पारव मचीनgrade से अधान मैम वहझे सांट की д Seitशचाफ है इसको हम calculation द्वारा यानि LCM बगरा लेकर इसको हम अप्खोद करना यह यहां जो answer आया वो मैं यहां देखता हूं Sn plus 1 minus Sn equal to 1 upon 2 n plus 1 to n plus 1 ठीक है तो यह हमने देखा positive है कहीं भी negative नहीं है n की सभी value के लिए यह क्या आएगा positive nature number positive होते हैं और इसमें कहीं भी negative नहीं है तो positive positive means क्या होता है greater than 0 सारे positive number 0 से greater होते हैं you know so sequence Sn is monotonic increasing greater than के लिए क्या formula हमने पुछली वीडियों बताया है increasing के लिए greater than 0 होता है sequence कैसे होगे increasing sequence monotonic अब हम इसको bounded भी प्रूफ कर दें तो यह कैसे हो जाएगी conversion Sn गिविन है देखें बाउंडिट प्रूफ करने के लिए एक और method हम यह समझे लेते हैं सें हमने लेस का चिल लगाया क्यों तो क्यों कि यह देखतें वन अ बहुणि अपन प्लस बन कैसे बन ऑंपन न से यह आप देख सकती है क्यों कि आपन सब्सक्राइब कर सकते हैं योग कर सकते हैं लैस का सिंबल इक्वल की जाएगे क्या है क्यों फिर समझ लो तो वन अपन एन प्लस वन जो टर्म है है वह वां अपान प्लस है सही है टो लैस इसी है सी पर सबतो प्लस करें को क्या है? क्यों कि एक टर्म बन बने यह है दूसरी टर्म यह है और लास्ट टर्म क्या है एन वी टर्म है एने टर्म है तो यह सब टर्म कितनी है काउंटिंग करें तो एंटर्म और से में कि एंटर्म हो जाएंगी एंटर्म फोन अपन एंसेंट कैंसिल एसेंट दें वन इसेंट का मॉड अगर देखें तो यहां यह प्रूफ हो जाता है कि सब्सक्राइब कैसी स्फार्ण कंवर्ज द sort एक और क्षिया एक औरम क्या है किや मोन丁इंप इंप रelet तो यहां आपने मोनेपन इंपरीजिंग कोशन पूम करने का और बाउंडेट प्रूफ करने का और कन्वर्जेंट का तीन कोशन एक ही कोशन में आ गए तो तीनों की मेथड आपको समझ आये होंगे एक और कोशन समझते हैं देखिए अपको समझाऊ समझ आये एक फिक्स तर्में सम इसका सीडिवर्म आये है तो हम डिर्यक्न आपको आप्लाय कर सकते हैं लिमित अप्लाइट करने में क्या एंगी प्लाइट पर वन प्लाइट कितना होता है जीरो कैसी लिमिट वैल्यू है सिक्वेंस कैसी हुई गया यहां कन्वर्जेंट करने का डारेक्ट में अप्लाइट करें और लिमिट कैसी आनी चाहिए हमने दोनों मेथट कनबर्जेंट के यहां सीखे और यह फाइनाइट यूनिक वाला मेथड हम पीछे भी करा चुके अब हमें यह आता है कि हम यह अपलाई करें यह तो सीरीज फॉर्म का कोशन होगा जैसे कि यह कोशन निम्बर वन है तब हमें मॉनोटोनिक और बाउंडेट से प्रूब करना होगा और हमें डारेक्ट कोई एनेत टर्म गिविन एकोशन में तब हम सीधे अपलाई कर सब्सक्राइब है तो यहां दोनों मेथट कनबर्जेंट के समाज आये होंगे आपको ओके